हाय गाइस, मेरा नाम है संचित और आप देख रहे हैं टेक बार। गाइस, सबसे एक्साइटिंग टाइम चल रहा है टेक वर्ल्ड के लिए क्योंकि Flipkart big billion day sale आ चुकी है और यहाँ पर सबसे बेस्ट टाइम होने वाला है फ़ोन खरीदने का। सिंपल से रीज़न है, सबसे पहली बात ये कि flipkart पे जो हमें पूरी वाइड सिलेक्शन मिल जाती है, सारे ब्रांड अवेलेबल है मेजर, खासकर Xiaomi, Poco, Oppo, Vivo, Apple, हमें सारी ब्रांड देखने को मिल जाते हैं, सैमसंग, तो ये सबसे बड़ी बात बन जाती है। सेकंड, मैं आप लोग को बता देता हूँ कि flipkart यहाँ पर जो है नाइन न्यू smartphone लॉन्च करने वाला है इस बिग बिलियन डे पे ही, और सितंबर से लेके अब तक 22 नए smartphone ऑलरेडी लॉन्च हो भी चुके हैं। बिल्कुल क्रेजी टाइम्स चल रहे हैं और यहाँ पर सारे पॉपुलर ब्रांड्स को मिलाकर मैं बात बता रहा हूँ। ऊपर से टॉप सेलर देखने को मिल जाते हैं जिसकी मैं आप लोग को सारी deals लाकर अभी बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। और ऊपर से काफ़ी सारे ऑफर भी है, काफ़ी सारे अफोर्डेबिलिटी ऑप्शंस है, जैसे कि नो कॉस्ट ईएमआई देखने को मिलेगा, दस परसेंट का आपको इंस्टेंट डिस्काउंट भी मिलेगा अगर आपके पास एसबीआई का डेबिट या फिर क्रेडिट कार्ड है तो। और अगर आप फ़ोन को थोड़ा सा और प्राइस रिड्यूस करना चाहते हो तो अपने पुराने वाले फ़ोन से भी एक्सचेंज कर सकते हो। और इनफैक्ट पेटीएम से जो आपको अश्योर्ड कैशबैक भी देखने को मिलेगा। और इतनी यहाँ पर बात खत्म नहीं होती, यहाँ पर flipkart का स्मार्ट अपग्रेड भी ऑप्शन मिलता है जहाँ पर सेवेंटी परसेंट पे करना है आपको फ़ोन का और आपका वो फ़ोन हो सकता है। बहुत सारी चीज़ें मैं आगे चल के आप लोग को सब कुछ डिटेल में बताने वाला हूँ। जल्दी से मैं आप लोग को अपनी टॉपिक शुरू करना चाहूँगा। सबसे पहले प्राइस रेंज के बारे में बात करते हैं, सात हज़ार से नीचे नीचे आप कौन कौन से फ़ोन खरीद सकते हो। मेरा सबसे पहले रिकमेंडेशन रहेगी Realme C11। इस फोन में हमें तेरह मेगापिक्सल का डुअल कैमरा देखने को मिल जाता है, जो कि इस सात हज़ार के नीचे प्राइस सेगमेंट के अंदर बहुत ही सही चीज़ बन जाती है। MediaTek जी थर्टी फाइव जैसा पावरफुल प्रोसेसर देखने को मिल जाता है और ये लेटेस्ट फ़ोन है Realme की तरफ से जो कि सी सीरीज़ का है। और मैं आप लोग को बता सकता हूँ कि ये बेस्ट बजट फ़ोन है जो कि बहुत ही ग्रेट डिस्काउंट पर मिलने वाला है। और मेरे हिसाब से कोई भी स्टडी फ्रॉम होम करना चाहता है तो मेरे हिसाब से इस यूसेज के लिए बहुत ही अच्छा फ़ोन रहेगा। और अगर मैं इस Realme C11 को Redmi 9A से कंपेयर करूँ तो इसके अंदर हमें MediaTek G35 देखने को मिल जाता है और डुअल कैमरा है, तो ऑटोमेटिकली Redmi 9A से बेटर बन जाता है C11। अब नेक्स्ट फ़ोन मैं Poco C3 रिकमेंड करना चाहूँगा और मुझे पता है कि ये साढ़े सात हज़ार रुपये का है, लेकिन आप इसको सात हज़ार रुपये से कम में भी ले सकते हो अगर आपके पास SBI का डेबिट या क्रेडिट कार्ड है तो। उधर से आपको दस परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। खैर इस फोन की बात करूं तो यहाँ पर हमें MediaTek Helio G35 देखने को मिल जाता है, तेरह मेगापिक्सल कैमरा है और ऊपर से पाँच हज़ार एम एच की बैटरी। तो ये सब कुछ जो है बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव प्राइस पर मिल रहा है, तो ये हाईली रिकमेंडेड है। अब नेक्स्ट प्राइस सेगमेंट की बात करते हैं, सात हज़ार से लेकर दस हज़ार के बीच में यहाँ पर हमें ऑप्शन तो बहुत सारे देखने को मिल जाते हैं, लाइक क्रेजी नंबर्स है, किसी फ़ोन के अंदर फोर्टी एट मेगा पिक्सल कैमरा है, छः हज़ार एम एच की बैटरी है और ऐसी बड़े बड़े नंबर देखने को मिल जाते हैं, full H D plus display भी मिल रही है।
लेकिन मैं आप लोग को रिकमेंड करूंगा पोको M2 और इसको रिकमेंड करने का सबसे मेन रीज़न तो ये है कि यहाँ पर हमें छः जी बी की रैम देखने को मिल जाती है और ऊपर से 6.53 इंचेस की फुल एच डी प्लस स्क्रीन है। खैर मैं आप लोग को बता देता हूँ यहाँ पर मीडियाटेक जी एटी प्रोसेसर है और मेरे हिसाब से ओवरऑल गेमिंग के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा अगर दस हज़ार से नीचे नीचे इस फोन को मैं कंसिडर करूँ तो। और अगर किसी के माइंड में आ रहा है कि Redmi 9 Prime बेटर है या फिर पोको M2, मेरे हिसाब से पोको M2 है क्योंकि उसके अंदर छः जी बी रैम है। बाकी इस प्राइस सेगमेंट में जो है Realme C12 भी देखने को मिल जाता है, छः हज़ार एम एच बैटरी और तेरह मेगापिक्सल कैमरे के साथ आप उसको भी चेकआउट कर सकते हो। बाकी दूसरा जो है हमें मोटोरोला E7 प्लस भी देखने को मिल जाता है और अगर आपको स्टॉक एंड्रॉइड पसंद है इसकी तरफ आप चेकआउट कर सकते हो क्योंकि इसके अंदर 48 मेगापिक्सल कैमरा है और स्नैपड्रैगन 460 है। अब नेक्स्ट प्राइस सेगमेंट आ जाता है दस हज़ार से लेके पंद्रह हज़ार के बीच में और गाइस क्या कमाल ऑप्शन अवेलेबल है flipkart के ऊपर, जैसे कि 65 वॉट चार्जिंग वाला फ़ोन है, आठ जी बी रैम वाला ऑप्शन हमें देखने को मिल जाता है और 64 मेगापिक्सल कैमरा भी देखने को मिल रहा है इस प्राइस रेंज के अंदर। खैर मैंने आप लोग के लिए दो फ़ोन अच्छे निकाले हैं। सबसे पहला आ जाता है Realme 7i। अब इसके अंदर हमें 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है और स्नैपड्रैगन 662। वैसे ये लेटेस्ट लॉन्च है Realme की तरफ से और काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस पे फ़ोन आने वाला है, तो आप इसको ज़रूर चेकआउट करना। खैर सेकंड ऑप्शन है मेरा सैमसंग गैलेक्सी A50s। अब यहाँ पर खास बात यह है कि 48 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है और सुपर एमोलेड डिस्प्ले। खैर ये जो फ़ोन का प्राइस है इस sale के अंदर तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रहने वाला है और सुपर एमोलेड इस प्राइस रेंज के अंदर काफ़ी क्रेजी चीज़ बन जाती है। और ऊपर से मेरे हिसाब से बेस्ट सेलिंग smartphone है सैमसंग के मिड रेंज वाले अगर मैं ऑप्शन पे बात करूं, और एक्सक्लूसिवली अवेलेबल है flipkart के ऊपर, तो ये मेरी सेकंड पिक रहने वाली है। वैसे Oppo F15 भी मिल रहा है बहुत अच्छे प्राइस पे, उसमें 48 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप है और 6.4 इंच की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले है। तो ये Oppo F सीरीज जो है काफ़ी सही है इस प्राइस पॉइंट पे जो कि flipkart पे मिल रही है। अब नेक्स्ट प्राइस सेगमेंट आ जाती है पंद्रह हज़ार से लेके बीस हज़ार तक की, और यहाँ पर भी हमें जो है क्रेजी नंबर्स देखने को मिल जाते हैं फ़ोन के स्पेक्स के अंदर, जैसे कि 65 वॉट की चार्जिंग यहाँ भी है, लेकिन 120 हर्ट्स का रिफ्रेश रेट, वो मक्खन परफॉर्मेंस, और ऊपर से यहाँ पर हमें एमोलेड डिस्प्ले भी देखने को मिल जाती है। खैर यहाँ पर सबसे पहले मैं आप लोग को रिकमेंड करना चाहूँगा Realme 7 Pro। अब यहाँ पर 64 मेगापिक्सल का Sony IMX 682 सेंसर देखने को मिल जाता है, 6.4 इंच की एमोलेड स्क्रीन यहाँ पर है, और मैं आप लोग को बता सकता हूँ कि ये ब्लॉकबस्टर फ़ोन था Realme की तरफ से, और अल्टीमेट कैमरा है, अल्टीमेट डिस्प्ले और अल्टीमेट चार्जिंग टेक्नोलॉजी है, वो बहुत ही अच्छा इसको बना देता है फ़ोन। ओवरऑल मैं इसको पैकेज बोल सकता हूँ आराम से। खैर जो सेकंड फ़ोन मैं आप लोग को रिकमेंड करूँगा वो है LG G8X। अब ये फ़ोन जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग होता है। 6.4 इंच की यहाँ पर हमें डुअल OLED स्क्रीन देखने को मिल जाती है और ऊपर से स्नैपड्रैगन 855 फ्लैगशिप लेवल का प्रोसेसर है ये। मेरे हिसाब से इस फेस्टिव सीजन पे सबसे क्रेजी डील है, क्योंकि जो डुअल स्क्रीन हमें देखने को मिल रही है ऊपर से फ्लैगशिप प्रोसेसर, वो भी बीस हज़ार रुपये के नीचे नीचे, मेरे हिसाब से ये बिलीव करना मुश्किल है। और हाँ, मैं सैमसंग गैलेक्सी F41 को कैसे भूल सकता हूँ, सबसे बड़ा लॉन्च है, अभी flipkart एक्सक्लूसिव सीरीज रहने वाली है। इसके अंदर हमें 6.4 इंच की सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी और 6000 हज़ार की बैटरी। और यहाँ पर जो है मतलब ये सैमसंग का नया फ़ोन है तो ऑब्वियसली भाई एक्साइटमेंट तो है ही, बट आप इसको सिर्फ 70% प्राइस पे कर कर और स्मार्ट अपग्रेड के थ्रू आप इसको अपना बना सकते हो। अब नेक्स्ट प्राइस सेगमेंट आ जाती है बीस हज़ार से ऊपर। अब यहाँ पर जो है मैं आप लोग को काफ़ी मतलब प्राइस सेगमेंट नहीं रखने वाला, लेकिन यहाँ पर मैं आप लोग को दो क्रेजी फ़ोन रिकमेंड करने वाला हूँ। सबसे पहली बात, अगर आप एंड्रॉयड वर्ल्ड में बेस्ट ऑप्शन चाहते हो तो Samsung Galaxy S twenty plus available है क्रेजी प्राइस पे, पचास हज़ार से नीचे नीचे आएगा, तो ये ज़रूर चेकआउट करना। इसमें हमें 64 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल जाता है और 6.7 इंच की quad H D plus display देखने को मिलती है। वो क्रिस्पीनेस जो है हमें सैमसंग की पचास हज़ार के नीचे देखने को मिलेगी। मेरे हिसाब से ये जो है एंड्रॉइड वर्ल्ड के अंदर बेस्ट डिस्प्ले और कैमरा वाला फ़ोन है जो कि flipkart बहुत ही क्रेजी प्राइस पर दे रहा है। और अगर आप flipkart का स्मार्ट अपग्रेड यूज़ करते हो तो आपको सेवेंटी परसेंट पे करना है और ये फ़ोन आपका हो सकता है। और गूगल पिक्सल फोर ए को कैसे भूल सकते हैं, सच में कितने सारे लोगों को वेट है इस फ़ोन का। अब यहाँ पे हमें स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी जी देखने को मिलेगा और फाइव पॉइंट एट इंच की ऑलेड स्क्रीन देखने को मिल जाएगी। मेरे हिसाब से बहुत ही ग्रेट प्राइस पर आएगा flipkart पे, आप इसको भी चेकआउट कर सकते हो अगर आपको बेस्ट कैमरा चाहिए हो तो। और अगर आप लोग जो एप्पल के आईओएस वर्ल्ड में एक्सप्लोर करना चाहते हो तो मैं आप लोग को रिकमेंड करूंगा एप्पल का आईफोन एसई। अब यहाँ पर जो है हमें ए थर्टीन बायोनिक चिपसेट देखने को मिल जाता है, वाओ, बिल्कुल फ्लैगशिप लेवल। और ऊपर से आईफोन का जो पोर्ट्रेट कैमरा है, वो जो एल्गोरिथम है आईफोन के, वो भी देखने को मिलेगा इस फ़ोन के अंदर। खैर अभी तक flipkart ने ये चीज़ बताई नहीं है कि किस एग्जैक्ट प्राइस पे आने वाला है, बट इतनी सी हिंट दी हम लोगों को, तीस हज़ार के नीचे नीचे फ़ोन हमें देखने को मिलेगा इस sale के अंदर। काफ़ी कमाल बात है। अब नेक्स्ट मैंने कैटेगरी बनाई है कि अगर आपको हाईएस्ट परफॉर्मेंस वाला फ़ोन चाहिए हो, खैर मैं आप लोग का ध्यान पूरा रखता हूँ, मुझे पता है कि यहाँ पर जो है पूरे गेमिंग लवर बैठे हैं जिनको पूरा परफॉर्मेंस निचोड़ लेते हैं फ़ोन में से। यहाँ पर मैंने टॉपिक रखी है इस प्राइस सेगमेंट के हिसाब से। अगर आपको दस हज़ार से नीचे नीचे चाहिए हो तो मैं रिकमेंड करूँगा Realme Narzo twenty A। यहाँ पर हमें स्नैपड्रैगन 665 देखने को मिल जाता है, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है और ये लेटेस्ट नार्जो सीरीज़ का फ़ोन है। तो जो प्रोसेसर है और जो ट्रिपल कैमरा सेटअप है इसका, मेरे हिसाब से दस हज़ार रुपये के नीचे नीचे बहुत ही अच्छा बन जाता है परफॉर्मेंस को देखते हुए चलूँ तो। तो इसको आप लोग ज़रूर चेकआउट कर सकते हो। बट अगर आप दस से लेकर पंद्रह हज़ार के अंदर जो है परफॉर्मेंस वाला फ़ोन ढूंढ रहे हो तो मैं पोको एम टू प्रो रिकमेंड करूँगा। उसके अंदर हमें स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी देखने को मिल जाता है, बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है और थर्टी थ्री वॉट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाती है। और अगर आपका बजट है पंद्रह से लेकर बीस हज़ार तक का और यहाँ पर आप परफॉर्मेंस फोन ढूंढ रहे हो तो पोको एक्स थ्री की तरफ आपको ज़रूर नज़र डालनी चाहिए। अब यहाँ पर हमें वन ट्वेंटी हर्ट्स की रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है डिस्प्ले के अंदर, टू गुड ऑप्शन। ऊपर से स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी टू जी देखने को मिलता है, काफ़ी कमाल का चिपसेट है, परफॉर्मेंस पैक फोन है ये। और गाइस अगर आप लोगों का बीस हज़ार से ऊपर ऊपर का बजट है तो यहाँ पर भाई आईकू थ्री को मैं मिस नहीं कर सकता। यहाँ पर हमें स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव देखने को मिल जाता है, वाओ, बिल्कुल टॉप नॉच और ऊपर से 55 वॉट की सुपर फ्लैश चार्ज देखने को मिल जाता है। मेरे हिसाब से नहीं, ये फास्टेस्ट फ़ोनों में आता है, जो कि गेमिंग के लिए आठ जी बी रैम भी है और ऊपर से फ्लैगशिप प्रोसेसर है और ऊपर से वो कैप्सूल शेप का उसका चार्जिंग वाला जो गेमिंग में परेशान नहीं करेगा, तो मुझे वो भी बहुत कूल लगता है। तो ये तो आप ज़रूर मतलब चेकआउट करना, इसको मिस नहीं कर सकते। अभी वीडियो खत्म नहीं हुई है, आप लोग को मैं बहुत ही अच्छी अच्छी ट्रिक्स बताने वाला हूँ कि आपको कैसे फ़ोन खरीदना है। सबसे पहली बात आ जाती है flipkart का मोबाइल प्रोटेक्शन प्लान। आपको ये ज़रूर लेना है। ये सिर्फ एक रुपये से शुरू होएगा सेलेक्टेड मॉडल्स में और थोड़ा ऊपर तक इसका प्राइस जा सकता है, अकॉर्डिंगली देख लेना flipkart की वेबसाइट पे जाकर और आप इसको ज़रूर चेकआउट करना। इसके अंदर अगर आप लोग का एक्सीडेंटल डैमेज होता है, चाहे स्क्रीन टूटना हो जाता है यार, वाटर डैमेज हो जाता है, और ये जो है आपका flipkart एग्जीक्यूटिव आपके घर पे आएंगे, आपका फ़ोन खुद लेकर जाएंगे और ठीक कर कर वापस डोर स्टेप पर रख कर जाएंगे। क्या कमाल चीज़ है ये, आप इसको ज़रूर चेकआउट करना और साथ में बिल्कुल इसको खरीदना ही खरीदना। सेकंड ट्रिक ये है कि अगर आपके पास कोई भी फ़ोन है जो कि वर्किंग कंडीशन में है, बस ऑन होता हो, चाहे उसकी स्क्रीन टूटी हो, तो आप एक्सचेंज करवा सकते हो, उससे आपको थोड़ा सा और पैसा कम हो जाएगा आपका, जो भी आप नया फ़ोन खरीदने जा रहे हो। ये मैंने कहीं पे भी ऑप्शन नहीं देखा है, तो ये बिल्कुल flipkart में मुझे बिल्कुल मस्त सी चीज़ दिखी जहाँ से अपना सस्ता करवा सकते हो। इनफैक्ट अगर आपके पास कोई भी फीचर फ़ोन है तो आप उसको भी एक्सचेंज करा के थोड़ा सा और अपना नए फ़ोन का पैसा कम करवा सकते हो। और हाँ, नो कॉस्ट ई एम आई का तो ऑप्शन हमें देखने को मिलता ही है, ज़्यादातर मेजर जितने भी बैंक अकाउंट है उनमें तो आपको मिलेगा ही, बजाज फाइनेंस में भी है, तो आप उसको भी चेकआउट करना। और अगर आप लोग मेरी तरह जीएसटी क्लेम करना पसंद करते हो, जीएसटी फाइलिंग का भी ऑप्शन है यहाँ पर, तो आप वहाँ से भी थोड़ा सा फ़ायदा उठा सकते हो। अगर आपका आप ऑनर हो और आप जीएसटी नंबर डालो और वहाँ से फ़ायदा उठाओ। और आप लोग को एक बार बताता हूँ, बाय बैक गारंटी भी देखने को मिल जाती है वीवो के पोर्टफोलियो पे 70% तक आपको जो है बाय बैक गारंटी देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर हमें ऐसे ही बहुत सारे फ़ोनों के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं जिसको आप फ़ायदा उठा सकते हो। और अब मैं आप लोग को flipkart के स्मार्ट अपग्रेड के बारे में बताना चाहूँगा। स्टार्टिंग मैंने आप लोग को कहा था याद रखना स्मार्ट अपग्रेड जो ऑप्शन है flipkart का। अब यहाँ पर जो है हमें गैलेक्सी फॉर एवर का भी ऑप्शन देखने को मिलता है, उससे पावर्ड है ये। और सैमसंग गैलेक्सी एफ फोर्टी वन या फिर एस ट्वेंटी प्लस या फिर नोट टेन प्लस, ये फ़ोन अगर आप लोग खरीदते हो तो सेवेंटी परसेंट पे करना है और आप एक साल तक उस फ़ोन को खरीद मतलब ऑन कर सकते हो, नहीं तो फिर बाकी आपको एक्सचेंज का या फिर उसको पूरा अपना बनाने का आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अब ये वाली चीज़ मैंने आप लोग को इसलिए दिखाई है क्योंकि इससे आप लोग को अंदाज़ा लग सके कि कैसे आप लोग बिल्कुल मस्त तरीके से सारे ऑफर का फ़ायदा उठा सकते हो। तो आप लोग मुझे बताना कि आप लोग क्या-क्या सोच रहे हो एग्जैक्टली में ख़रीदने का, और ऊपर से TechBar पे आए हो तो सरप्राइजेस तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। मैं पंद्रह हज़ार रुपये का एक वाउचर flipkart का आप में से किसी एक बंदे को गिव अवे करना चाहता हूँ, और आपको कुछ नहीं करना, जस्ट Twitter पे जाना है, flipkart को टैग करना और मुझे करना, और इस सिंपल से क्वेश्चन का जवाब दे दो कि dash is the first product launched on Flipkart from the brand new series from Samsung. जिसको भी आंसर पता है जल्दी से जाकर Twitter पे अभी लिख दो, और हो सकता है कि पंद्रह हज़ार का वाउचर आपको मिल जाए। तो जल्दी से जाओ और बिल्कुल मज़े करो और फ़ायदा उठाओ गाइस इस मस्त टाइम का। खैर यहाँ पर वीडियो खत्म हो जाती है, आपको कुछ भी आप कमेंट्स में मेरे से पूछ सकते हो, मैं आप लोग को जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगा। खैर यहाँ पर सारी कहानी खत्म हो जाती है, अगले मिलते हैं, थैंक्स फॉर वॉचिंग।